चाह रहे थे और ये बहुत गलत काफ़ी उनकी।
Did you find it?
अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय किचन. तो मैं बनाने लगी हूँ Breakfast की चीज़ें और वो भी लेकिन रात के टाइम पे। अक्सर आप लोग ज़िक्र करते हैं कि आप weight गेन नहीं करती हैं, खाती आप सब कुछ हैं तो फिर भी weight क्यों नहीं बढ़ता। बाय द वे ये देखें कितनी खूबसूरत लाइटिंग लगती है रात के टाइम में और बहुत खूबसूरत लगता है सीन। तो खैर मैंने सोचा आज आपसे शेयर करती हूँ। weight जो है ना जब मैं लूज़ करना स्टार्ट करूँगी तो थोड़ा कर लेती हूँ, फिर मैं छोड़ देती हूँ। पता है अपने आप में इतनी मेहनत होती नहीं है। लेकिन हाँ weight गेन क्यों नहीं करती वो इस तरह से कि नाश्ता हर सूरत में मैं सिर्फ़ और सिर्फ हेल्दी करती हूँ, मैं भी और शहजाद भी। लंच में जो मर्ज़ी दिल करे बनाती हूँ, जो मर्ज़ी दिल करे खाती हूँ और डिनर को मैं स्किप कर देती हूँ। अब वो जो भूख है सारी रात सोने की और वो सारा वो कैसे मैं बर्दाश्त करती हूँ उस पर भी कभी बात करेंगे आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन बेसिकली ये है कि नाश्ता जो है ना वो मेरे और शहजाद की कोशिश होती है कि बहुत हेल्दी हो, क्योंकि सुबह के टाइम एक्सरसाइज वगैरह करनी होती है तो फिर हेल्दी चीज़ें जो हैं वो खानी चाहिए। तो मैं आज आपसे शेयर करने लगी हूँ Granola कि मैं कैसे बनाती हूँ। ये मैं मतलब रेगुलर बनाती होती हूँ, लेकिन यहाँ पे इस घर में आने के बाद मैंने नहीं बनाया और शहजाद बल्कि मुझे कह रहे थे कि मैंने कब से बोला हुआ बना नहीं रही हो। मैंने कहा चलें जी आज बना लेते हैं। तो मैंने जो walnuts हैं ये अखरोट, इनको मैंने चॉप कर लिया और साथ में मैं बादाम जो है इनको चॉप कर रही हूँ। ये दो इसमें बहुत अच्छे लगते हैं। हाँ काजू वगैरह भी अच्छे लगते हैं लेकिन वो Toast हो के इतना अच्छा उनका फ्लेवर नहीं आता। ये दो जो नट्स हैं ना इनका बहुत अच्छा आता है। हाँ हेज़ल नट्स हैं आपके पास तो वो आप डाल सकते हैं, Toast हो के वो बहुत मज़े के लगते हैं। मिशारी जो है वो खेल रहा था यहाँ पे रूम में, मतलब किचन में मेरे साथ साथ। और मैंने क्या किया है कि जनाब हल्के से फ्लेम पे ये oats आप देख रहे हैं क्वेकर oats हैं और ये होल oats हैं। तो एक होते हैं instant oats, उनको भी वैसे आप Granola के लिए यूज़ कर सकते हैं। उनका तो यह कि ओवरनाइट आप उनको रख दें फ्रिज में, उसमें थोड़ा सा milk और योगर्ट डाल के तो आप उनको ऐसे भी खा सकते हैं, पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये वाले जो है ना इनको ज़रा Toast करना पड़ता है, ये ऐसे नहीं खाए जाते ना, ऐसे वो लगते हैं आटा आटा सा लगता है। तो ये देखें इस तरह के ये होते हैं। तो इनको मैं हल्की आग पे ना Toast कर लूँगी। सारे Ingredients क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसमें साथ ही मैंने डाल दिया है क्या कहते हैं अखरोट और बादाम, और ये इकट्ठे हल्की आग पे Toast होते रहेंगे। बस ध्यान रखना कि जल ना जाएं। सात आठ मिनट ये Toast होते रहेंगे, अच्छी सी बादाम की खुशबू भी आ जाएगी और खाने में अच्छा सा क्रंच और फ्लेवर आ जाएगा। उतनी देर में ना ये oats हैं इनका कलर भी चेंज हो जाएगा। मीठे के तौर पे मैं इसमें cranberries डाल लेती हूँ। यहाँ पे तो ये चीज़ें इजीली मिल जाती हैं ना, और साथ में ये strawberries भी मिल रही थी, ये भी शुगर कोटेड नहीं है, ड्राई हुई हुई strawberries हैं लेकिन विदाउट शुगर कोटिंग ना। तो वो जो शुगर वाली होती हैं वो पाउडर पाउडर सा लगा हुआ अच्छा नहीं लगता उनके ऊपर। अगर आपके पास ये दोनों चीज़ें नहीं हैं तो आप सिंपल वो जो raisins होते हैं ना, जो किशमिश होती है, वो भी डाल सकते हैं।
साथ साथ मैं चॉपिंग कर रही हूँ और साथ साथ मैं उसको भी चम्मच हिलाए जा रही हूँ ताकि वो जल ना जाए। तो ये देखें कलर डार्क होना शुरू हो गया ना, बिल्कुल वैसे वाइट वाइट ऑफ वाइट से थे और जब ये ब्राउन से होने शुरू हो गए हैं तो ये बहुत अच्छे से ये भुन गए हैं। इनको आप Oven में भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे चूल्हे पे जल्दी जल्दी से करना अच्छा लगता है। अब oats को फ्लेवर देने के लिए मैं यूज़ करूँगी Butter. और oats जो है ना, ये मज़े की बात यह है कि इसमें बहुत ज़्यादा फ़ाइबर है। आप oats खाएंगे ना, तीन से चार चम्मच oats ले लेंगे तो यकीन करें आपका दोपहर तक पेट भरा रहेगा। और साथ में नट्स भी होते हैं, नट्स आपने ना डालने हो ना तो आप बेशक ना डालें, या अवेलेबल नहीं है, या आप कहते हैं कि भाई ये अभी एक्सपेंसिव है, या कई लोग समर में नहीं खाते तो आप ना डालें, तो सादे oats भी ठीक हैं। अच्छा, इसमें मैंने Honey डाल ली है, अगर आपने Honey भी नहीं डालनी है तो सिर्फ शुगर जो है वो डाल सकते हैं, ब्राउन शुगर। अच्छा जी, बहरहाल मैंने इसमें डाली है आ, साथ में Cinnamon powder जो होता है, Honey और Butter. तो Cinnamon powder तो आप ज़रूर डालिएगा, उसका बहुत अच्छी खुशबू आती है। बल्कि जब मैंने ये डालना शुरू किया तो बच्चे भी आ गए इर्द गिर्द। अच्छा, ये मैंने साथ में ब्राउन शुगर डाली है। ब्राउन शुगर का फ्लेवर भी बहुत अच्छा होता है और वाइट शुगर से तो अच्छी होती है। खैर शुगर वैसे कोई भी नहीं अच्छी होती है, थोड़ी बहुत वाइट शुगर से अच्छी होती है <laughs> लेकिन इतनी ज़्यादा Honey भी नहीं डाली जा सकती है। तो ये डाल के मैंने इसको हल्के हल्का ही फ्लेम है, ठीक है। ये कंकॉक्शन जो है ये मेल्ट हो गई है, तो मैंने अब तेज़ तेज़ हाथ चलाने हैं और जल्दी जल्दी मैंने सारे oats जो है ना ये इसमें कोट कर देने हैं। अच्छा, कोट करेंगे ना हम तो अच्छे खासे जो oats जो है ना वो थोड़े थोड़े से ऐसे यानी कि भुन गए थे ना, तो वो फिर से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसको हल्के फ्लेम पे दोबारा से थोड़ा Toast करते रहेंगे। <laughs> मिशी देखें स्मेल करने आ गया तो इतना खुश हो रहा था। तो Toast करते रहेंगे जबकि दोबारा से वो ऐसे ना क्रिस्पी क्रंची से हो जाएं। तो ये बस हमारा Granola जो है ना ये रेडी हो जाएगा। अच्छा हाँ, मैं बताई थी कि Granola जो है ना, ये oats जो हैं बेसिकली इसके अंदर इतना ज़्यादा फ़ाइबर होता है, आ, ये शुगर को कम करता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, और सबसे बड़ी बात ये कि इसके अंदर फ़ाइबर इतना ज़्यादा होता है कि देर तक भरा रहता है पेट, जिसकी वजह से weight loss में हेल्प होती है। बार बार ना कुछ ना कुछ खाने का दिल नहीं करता। अच्छा, तो इसमें मैंने जो है ना वो अलसी के जो बीज होते हैं वो भी डाल दिए हैं। अलसी यानी कि जो फ्लैक्स सीड होते हैं ना, ये एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं इसमें, और ये एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं। ये बहुत अच्छे होते हैं, ये हेयर ग्रोथ के लिए, स्किन के लिए और डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो बहरहाल ये सारी फुल ऑफ न्यूट्रिशन है ये। और आपने इसको खाना कैसे होता है, आप इसको योगर्ट पे डाल लें और ऐसे तीन चार चम्मच आप डाल लें योगर्ट के ऊपर, तो इससे योगर्ट भी आपकी आप खा लेंगे और साथ में ये जो है ना oats ये भी चले जाएंगे। साथ में एक या दो अंडे, वैसे एडल्ट के लिए दो अंडे रिकमेंडेड होते हैं, तो एक टाइम में ना दो अंडे बॉईल किए और वो साथ में खा लिए। यकीन करें इतनी देर तक दोपहर तक पेट भरा रहता है। अच्छा, अब मैंने इसको ठंडा होने दिया था, ठंडा होने के बाद मैंने इसमें ये डाला था। तो अगर आप इसमें किशमिश डालेंगे ना तो भी आपने ठंडा होने देना और उसके बाद फिर आपने किशमिश डाल देनी है, मिक्स कर दिया और हमारा Granola जो है ना वो रेडी हो गया। अच्छा, मैं इसको डालती होती हूँ मेसन जार में, एक मेसन जार में लेकिन oats पड़े हुए हैं, दूसरे में पिस्ते पड़े हुए हैं। तो मैंने फिर क्या सोचा कि ये जो ये वाला जार है ना, इसी इसके जो रिमेनिंग oats हैं इनको शिफ्ट कर देते हैं और इस जार को यूज़ कर लेते हैं।
Granola अगर आप बनाएंगे ना तो उसको आप एक से दो महीने आराम से रूम टेम्परेचर पे ना एयर टाइट कंटेनर में रख के आप इसको तो स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। अगर आपने इसको बजट फ्रेंडली तरीके से रेसिपी को बनाना है तो नट्स बेशक इसमें से निकाल दें या थोड़े से डाल लें। और दूसरी बात यह कि इसमें से Honey भी निकाल दें, आप इसमें Butter डालें लास्ट में और ब्राउन शुगर डालें और Cinnamon डालें तो वो तो भी आपको बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ये देखें जी रेडी हो गया। वाइट शुगर मैं इसलिए नहीं कहूँगी कि वो फिर भी ब्राउन से ज़्यादा अच्छी नहीं है। <laughs> तो ये डन हो गया है। तो रात हो गई है तो मैंने मेरा तो काम ख़त्म हो गया। नेक्स्ट डे मैंने सोचा कि आपसे एक और मज़े की हेल्दी सी रेसिपी शेयर कर लेते हैं, जो कि मैं और शहजाद अक्सर enjoy करते होते हैं। Don't worry, मैं आपसे बहुत कुछ शेयर करूँगी। फाइनली मैंने प्लान कर ही लिया। असल में सुबह सुबह ना क्या होता है कि चेंज करके फ्रेश होकर सामने आने का मूड नहीं कर रहा होता, तो मैं ये वाली रेसिपी शेयर ही नहीं करती। मैंने Naush Vlogs पे आपको दिखाई थी, बट चलें अब इस तरह से जैसे भी हुलिया होगा आपसे शेयर कर लिया करूँगी। मैंने लिए हैं instant oats और साथ में मैंने उसमें डाल दिया है दूध। तो मैं चार ramekin बनाने लगी हूँ, यानी कि चार कप्स मैं बनाने लगी हूँ। ये choco oats cups हैं। साथ में ये Chia seeds भी मैं इसमें डालूँगी। टोटली optional है ये, अगर आप स्किप कर देंगे तो रेसिपी ख़राब नहीं होगी। इसमें अब मैं डाल रही हूँ Cocoa powder. सो अभी तक देखें मज़े मज़े के Ingredients हैं इसमें। Cocoa powder है, oats है, दूध है, साथ में baking powder डाल रही हूँ मैं इसके अंदर, क्योंकि ये ना ऐसे केक की तरह बनता है, ऐसे चूई सा टेक्सचर होता है, मॉइस्ट सा टेक्सचर। साथ में मैंने इसमें डाला है नमक, सारा कुछ blender में जाएगा। इसमें Vanilla एसेंस भी डालूंगी और इसको कर लूँगी blend. And guess what, main चीज़ तो मैं भूल गई थी इसको मीठा कैसे करना है, तो फिर मुझे याद आया कि हाँ Honey तो मैंने डाली नहीं है। अच्छा, अगर आपने इस वक्त अब Honey नहीं डालनी है, फिर भी एकदम से आप टोटली हेल्दी साइड पे नहीं जाना चाहते हैं, तो आप इसमें शुगर डाल लें। दोपहर को मेरा हाल देखा है ना कि जो भी बनाती हूँ मैं वो खा रही होती हूँ बैठी, तो ऐसा नहीं है मैं क्लेम नहीं कर रही कि मैं हंड्रेड परसेंट हेल्दी रहती हूँ ये वो, लेकिन हाँ कोशिश ज़रूर रहती है कि नाश्ता जो है ना वो अच्छे से कर लिया जाए हेल्दी। वीक में एक दफ़ा खैर हम पराठे खाने भी चल पड़ते हैं बाहर <laughs> तो वो सब चलता रहता है, बहरहाल कोशिश ही होती है। तो इस तरह से मैं अपना weight मेंटेन रखती हूँ। तो चार ramekin में मैंने इसको डाल दिया और ये ना मतलब मैं आपसे वन जो serving है ना उसकी रेसिपी शेयर करूँगी, ठीक है। तो मैंने क्या सोचा कि एक को ना मैं माइक्रोवेव में भी रख के देखती हूँ, क्योंकि मैं 180 डिग्रीज़ पे इसको रखती होती हूँ Oven में ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स के लिए ना। माइक्रोवेव में मैंने वन मिनट के लिए रख के देखा, लेकिन वो ख़राब हो गई रेसिपी। तो मैंने सोचा आप लोग भी पूछेंगे कि ट्वेंटी मिनट्स वाले माइक्रोवेव में रख सकते हैं, तो बजाय इसके कि आपकी रेसिपी ख़राब कराऊँ मैं ख़ुद करके ट्राई तो देख लूँ, क्योंकि मैं तो हमेशा Oven में ही करती हूँ। तो ये देखें माइक्रोवेव में मैंने किया तो बिल्कुल ऐसे ना सिंक हो गया, तो माइक्रोवेव फ्रेंडली रेसिपी ये नहीं है। उतनी देर में मैंने सोचा कि एग्स भी बॉईल कर लेते हैं, तो चलें ज़रा एग्स भी साथ में खा लेंगे। तो एग्स जो है ना इनको मैंने वॉश कर लिया और उसके बाद मैं इनकी ना ये जो मोटी वाली साइड होती है ना उसको इस तरह से पंक्चर कर रही हूँ, प्रिक कर रही हूँ। तो इससे क्या होता है कि एकदम ठंडे ठंडे अंडों को जब आप बॉयलर में बॉयल करने के लिए रखते हैं तो फिर वो फटते नहीं हैं। तो ये उन्होंने इसके साथ ही ये दिया होता है cup, इससे पानी मेजर करके डाल देते हैं और ये फिर जो होता है ना एग बॉयलर, तो वो अंडों को जल्दी जल्दी से बॉयल कर देता है।
मिशारी के लिए मैं चीज़ पराठा बना रही हूँ, क्योंकि बच्चों को हमारे ये हेल्दी वर्जन्स ऑफ नाश्ते बिल्कुल नहीं अच्छे लगते हैं। तो पहले जब मैं पराठे वगैरह या रोटियाँ नहीं बनाया करती तो बच्चे कहते थे हमें ब्रेड दे दें और न्यूटेला और क्रीम चीज़ के साथ। तो मुझे ये होता था कि चलो क्रीम चीज़ अच्छा है और चलो ठीक है ना, न्यूटेला खा लेते हैं, खैर है। <laughs> तो लेकिन अब यह है कि पराठे हैं तो अब मुझे भी तसल्ली होती है कि चलो भाई मैं उनको अच्छी चीज़ दे रही हूँ। बहरहाल तो मिशी के लिए मैंने चीज़ पराठा बना दी, उसका फेवरेट है, साथ में मैं उसको योगर्ट दे दूँगी क्योंकि अंडा तो उसने वैसे खाना नहीं। ये देखें जी ये रेडी हो गया है। तो इसके ऊपर अब मैं लगाऊंगी चॉकलेट। आपके पास जोन सी भी chocolate chips हो ना तो वो भी आप डाल सकते हैं इसके ऊपर। लास्ट में गरम गरम सा बाहर निकलता है उसके बाद इसके ऊपर डाल दें तो बहुत क्यूट लगते हैं और ख़ुद ब खुद मेल्ट हो जाते हैं। देखें लगा रही हूँ मैं साथ साथ ये शाइनी से हो जा रहे हैं। इस तरह से क्या है कि ये अपनी शेप होल्ड कर रहे हैं। अगर इसको मैं पहले ही लगा के ऊपर बेक कर लूँगी ना तो शेप इनकी ख़राब हो जाएगी, बस एक शाइनी सी सरफेस सी बन जाएगी। तो इसलिए मैं इसकी शेप मेंटेन करती हूँ। मज़े की बात यह है कि ये chocolate oat cups जो है ना, ये मैंने शहजाद को ट्राई नहीं कराए हुए। आपसे मैंने Naush Vlogs पे तो शेयर किए हुए, लेकिन वो सिर्फ मैंने ही खाए हुए हैं। शहजाद जब जल्दी ऑफिस चले जाते हैं ना तो फिर मैं दिल चाहता है कि मैं अपने लिए कुछ अच्छा बनाऊँ। जब ये नाश्ता नहीं करके जाते ना तो भी मैं अपने आप को स्पेशल ट्रीट करती हूँ। तो आज शहजाद पहली बार ये ट्राई करेंगे तो देखते हैं कि शहजाद को कैसे लगते हैं। और अंडे भी जो है उतनी देर में हो गए थे बॉयल, तो इनको भी जल्दी से पील कर लूँगी। तो चलिए नाश्ता करने चलते हैं। और ये देख लें कि ये माइक्रोवेव का रिज़ल्ट भी आपके सामने है, तो एक्सपेरिमेंट हो गया है फेल। <laughs>
ओए होए होए
ये ब्राउनी का बेटर वर्जन हो गया ये। हम्म।
वाह जी वाह, ये तो सही मलाई की तरह मेल्ट हो रहा है मुंह में।
मलाई बोटी।
मलाई ब्राउनी है ये तो कसम से, मज़ा आ गया।
हम्म।
इस, इसका टेस्ट है ना, टंग पे लिटरली मलाई की तरह मेल्ट होता जा रहा है।
बहुत मज़े की सॉफ्ट है और मतलब कंफर्ट आता है इसको खा के, कंफर्ट फूड टाइप है ना, गरम गरम और बाहर वेदर थोड़ा सा बेटर हो रहा है।
रियली
ऑल्दो आज तो गर्मी है, ज़्यादा धूप है, लेकिन एक फीलिंग आ रही है कि वेदर चेंज हो रहा है शाम में, तो अच्छा फील होता है ज़रा वार्म सा खा के।
ये देखें सही धुआं निकल रहा है, मेल्ट हुई अंदर से, पता है। और यही जब आप खाते हैं तो टंग की हीट से और मेल्ट होती है। आई लव it यार, छा गए गुड्डू।
Thank you,
I love this malai brownie,
thank you.
हम्म, ये तो क्या बात है इसमें, ये वाकई मलाई ब्राउनी है ये।
इतनी ज़्यादा खा भी ली है माशाल्लाह ऑलमोस्ट।
मैं मैं समझा oats होंगे और इस तरह, तो मुझे क्योंकि मम्मा और बाबा जो हेल्दी फूड खाते हैं मुझे वो पसंद नहीं है, लेकिन ये तो इतना मज़े का है कि इवन मैं भी खा लूँगा। मतलब ये इस तरह का है कि कोई भी खा सकता है, इतना मज़े का है ये।
Breakfast में, हाँ Breakfast में मोस्टली कुछ ना कुछ मेरे शहजाद के पास ऐसा ही होता है जो हेल्दी होता है। इतना मैंने दिखाया नहीं, बट मैं सोच रही हूँ कि मैं वीडियोस में भी दिखाया करूँ ना, आइडियाज़ मिलेंगे आपको कि नाश्ता होता भी ज़रूरी है, लेकिन हेल्दी हो तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। तो इन लोगों को नहीं पसंद आता।
ये तो ऐसे ऐसे आपने डार्क फॉरेस्ट केक आपने छोटे से बोल में बना दिए।
बहुत मज़े का ये कसम से।
खैर इस साथ कॉफ़ी होगा ना, it's going to complement it. Malai brownie is awesome यार।
<laughs> मलाई ब्राउनी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि मैं आपके लिए और मज़े मज़े की वीडियोस और रेसिपीज़ लेके आऊँ। हेल्दी भी शेयर करूँगी, अनहेल्दी फ्राइड फूड भी शेयर करूँगी और करारा चटपटा भी शेयर करूँगी। ज़िंदगी एक बार मिलती है तो बस बैलेंस क्रिएट करके अच्छा भी खाना चाहिए और अन अच्छा भी खाना चाहिए, सब कुछ खाना चाहिए, ट्राई सब कुछ करना चाहिए, बस अपनी हेल्थ को अपने हिसाब से देखना चाहिए। हर एक की हेल्थ डिफरेंट डिफरेंट होती है, अपने हिसाब से चलना चाहिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।